Hello all, welcome to my channel. आज हम एक शॉर्ट एंड क्विक रीडिंग करने जा रहे हैं रिगार्डिंग लियो। अगर सन मून और राइजिंग की पोजीशन आपकी लियो यानी कि सिंह राशि है तो ये रीडिंग आपके लिए है। ये एक जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग बिल्कुल नहीं है, इसलिए सीधा आप पे ध्यान न देते, ध्यान किस पे देना एनर्जीज पे। और ये कलेक्टिव रीडिंग है, आपकी पर्सनल नहीं है, तो हो सकता है एनर्जीज आप लोगों के साथ मैच करें, हो सकता है ना करें। अगर मैच करती हैं तो क्लेम करें, otherwise leave it. And I can see आपकी एनर्जीज बहुत फ्लो कर रही हैं Leo. So let's see for the month of March Singh राशि आपके लिए क्या एनर्जीज निकल के आती हैं 2023। Please angels and universe guide me for Leo Singh राशि for the month of March 2023। Let's see tarot आपके बारे में क्या गाइड करता है। The magician, okay, page of wands, three of wands, आपका चैलेंज है एट ऑफ पेंटिकल्स एंड आपका बॉटम ऑफ द डेक है queen of pentacles with ten of sword. Okay, तो मैं पहले तो आपको साइंस बता देती हूँ। Libra, Aquarius, Gemini, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. जो साइन मुझे मिले हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। एंड वन नंबर मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है, वैसे तो एट नंबर भी है, बट अगर आपके पार्टनर वन नंबर के हैं या आप वन नंबर के हैं, मीन्स आपका बर्थडे तो हो सकता है birth number, destiny number, anniversary आपके पार्टनर की, तो आप लोग थोड़ा ज़्यादा ध्यान दो। ओके, मैं देख सकती हूँ आप पास्ट में काफ़ी मैनिफेस्टेशन करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आप जिस भी कंसर्न में रीडिंग देख रहे हैं काफ़ी मैनिफेस्टेशंस आप पास्ट में कर रहे हैं एंड आपने यू आर लाइक कि you want to change your life. आपकी लाइफ जिस भी डायरेक्शन में जा रही है आपने उसको बदलने का फैसला किया है पास्ट में कि अब मैं ऐसे और नहीं कर सकता, मुझे जो है चीज़ें ये नहीं ये चाहिए, मेरे ड्रीम्स ये हैं एंड मैं उन्हें हासिल करके ही रहूँगा। एंड प्रेजेंट में आप मुझे दिखाई दे रहे हो कि आप काफ़ी जो है क्रिएटिव एंड न्यू बिगनिंग करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, काफ़ी इंस्पायर्ड हो, है ना, सपने देख रहे हो, एक ब्रेनस्टॉर्मिंग मीन्स यूथफुल स्पार्क मुझे दिखाई दे रहा है, एक स्पार्क जिसे बोलते हैं ना, कुछ कर दिखाने का जुनून मुझे नज़र आ रहा है, नई नई चीज़ें ट्राई करना, सपने देखना, ये सारी चीज़ें मैं दिखा देख सकती हूँ। मीन्स एक आग सी जिसे बोलते हैं ना, एक आग सी आप में लगी हुई है। एज आपकी फ्यूचर एनर्जी थ्री ऑफ वॉन्ड्स की है, आप मुझे नियर फ्यूचर में भी अपना फोर्थ वॉन्ड ढूंढते हुए नज़र आ रहे हो।
मीन्स आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, रिजल्ट्स का वेट कर रहे हो, अपॉर्चुनिटीज़ का वेट कर रहे हो, है ना। आपने जो है अपनी लाइफ के लिए कोई डायरेक्शन डेफिनेटली जो है चूज़ की है, कोई डिसीजन मेकिंग आपने किया है एंड उस पर मुझे चलते हुए नज़र आ रहे हो, इम्प्रूवमेंट करते हुए नज़र आ रहे हो। उस डायरेक्शन में जो भी आपने अपने लाइफ के लिए तय करी है उस डायरेक्शन में बढ़ते हुए मुझे नज़र आ रहे हो कि अब आपको कोई रोक नहीं सकता है लियो। आपका चैलेंज यहाँ एट ऑफ पेंटिकल्स है, तो मैं यही देख सकती हूँ कि यही आपका चैलेंज के रूप में यहाँ पे मौजूद है कि आपको ग्रो होना है। यूनिवर्स आपके रास्ते में माइट भी हर्डल्स क्रिएट करे, है ना, तो उनको आपको ओवरकम करना है। आपका जो भी सोल पर्पस है, जो मैं बता रही हूँ, जिसके लिए आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, एफर्ट्स डाल रहे हो, जिस डायरेक्शन में मूव ऑन कर रहे हो, जो भी आपका सोल पर्पस है उसके रिगार्ड में आप पे डेफिनेटली कोई ना कोई यूनिवर्स चैलेंज थ्रो करने वाला है आपके स्किल्स के रिगार्ड में। तो आपको काफ़ी जो है बोलते हैं ना, अपने अगर आप बिजनेस कंसर्न में देख रहे हो, करियर कंसर्न में, तो अगर आप अपने पेंटाकल्स में वर्क कर रहे हो तो उसके रिगार्ड में कोई ऐसा चैलेंज आएगा जिससे आपको शायद माइट भी स्टेप बैक करना पड़े। जिसे मैं बोल रही हूँ, आप क्रिएटिव आइडियाज़ देखते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, उन्हें फॉलो करते हुए नज़र आ रहे हो, क्रिएटिव बिगनिंग्स करते हुए, है ना। उसके कंसर्न में काफ़ी आपके रास्ते में उसे अचीव करने के लिए काफ़ी हर्डल्स जो हैं आ सकते हैं, यूनिवर्स की तरफ से चैलेंज आ सकते हैं जिसमें आपको अपने आप को प्रूव करना होगा कि वो यूनिवर्स आपको क्यों प्रोवाइड करे एंड क्यों वो मैनिफेस्टेशंस आपकी पूरी हों, क्यों उसमें आपको सक्सेस मिले। जैसे हमें स्कूल्स में भी होता है, टेस्ट होते हैं, जब तक हम वो टेस्ट क्लियर नहीं करते हैं हम नेक्स्ट क्लास के लिए प्रमोट नहीं होते हैं। सो, वही हमारा यूनिवर्स का सिस्टम है। तो उसी के रिगार्ड में मुझे आपके पास टेस्ट एंड चैलेंजेस आते हुए नज़र आ रहे हैं लियो। आपका बॉटम ऑफ द डेक है queen of pentacles with ten of swords. तो मैं देख सकती हूँ कोई पास का हर्ट पेन और ट्रॉमा है जिसे आप जो हो काफ़ी हील होने की कोशिश कर रहे हो। माइट भी यहाँ पे मुझे कोई वर्किंग पेरेंट भी नज़र आ रहा है कि कोई वर्किंग पेरेंट हो सकता है, अपने बच्चे के लिए काम कर रहा है। कॉज ये कोई एक बेसिकली लव रीडिंग नहीं है, ये सेल्फ ग्रोथ की रीडिंग मुझे ज़्यादा नज़र आ रही है। सेल्फ ग्रोथ की रीडिंग या आगे बढ़ने की लाइफ में रीडिंग या कुछ हासिल करने की रीडिंग, अम्बिशन की रीडिंग मैं ज़्यादा देख सकती हूँ। सिंगल पेरेंट हो सकते हैं या वर्किंग पेरेंट्स हो सकते हैं, एक्स वाई जेड अपने हिसाब से अब आप इसे रेजोनेट करिए, आप अपनी लाइफ के कौन से पड़ाव पे हैं या आपके साथ क्या रेजोनेट होता है। सो, मैं यही देख सकती हूँ उस पास्ट ट्रॉमा से हील होना है ना, काफ़ी अपने आप को हील करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। और जो भी आपने सेट गोल करा है अबंडेंस के लिए आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हो आप मुझे। काफ़ी ज़्यादा डाउन टू अर्थ हो, मीन्स जो पाना है वो पाना है। और जो भी पास्ट में आपने हार्ट पेन और ट्रॉमा झेला है उसको कॉन्कर करते हुए अपनी लाइफ की न्यू डायरेक्शन को बहुत अच्छे से एफर्ट्स डालते हुए आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हो एंड ट्रॉमा को मुझे पीछे ही टाटा बाय बाय करते हुए भी नज़र आ रहे हो Leo. A very good and nice read, see be real, see a very good and nice read for you. Know your worth. See आपका यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं एंड आपका बॉटम ऑफ द डेक है अ न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिन। आपको यूनिवर्स बोल रहे हैं अपनी वर्थ पहचानो, आप किसी से कोई कम नहीं हो। जो भी चैलेंजेस एंड जो भी हर्डल्स आपकी लाइफ में आएंगे वो बस ये देखने के लिए आएंगे क्या आप चीज़ें जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो वो डिज़र्व करते हो या नहीं करते हो। आपकी लाइफ की बहुत ही न्यू शुरुआत बहुत जल्द होने वाली है फॉर श्योर। बस आपको अपनी वर्थ पहचानने की ज़रूरत है एंड इन चैलेंजेस से डगमगाने की ज़रूरत नहीं है। Release your ex, the time has come to clear your energy. Stay optimistic your love life. Positive thinking will bring faith to your romance. And आपका बॉटम ऑफ द डेक है calling in your soulmate. Your prayer affirmations and visualization help you bring together. अगर आप किसी पार्टनर के कंसर्न में देख रहे हो तो डेफिनेटली एक न्यू रोमांटिक साइकिल आपकी शुरू होने वाली है, है ना। अपने एक्स को रिलीज़ करो, अगर किसी का कोई एक्स पार्टनर है उसके प्यार में है तो न्यू अपॉर्चुनिटी आ रही है तो उसे ग्रैब करो, एक्स को रिलीज़ करो। अदरवाइज आपके पास्ट में जो भी हार्ट पेन ट्रॉमा है उसको रिलीज़ करो। अब चाहे वो किसी भी कंसर्न में हो, पार्टनर के या फैमिली के या आपके करियर के, जो भी आपका हार्ट पेन एंड ट्रॉमा है, बेसिकली अपने पास के ट्रॉमा को हमने रिलीज़ करना है। अपनी लाइफ के लिए बहुत ही पॉजिटिव सोचना है जिससे आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हो वो पॉजिटिवली होता चला जाए, क्योंकि अगर आप नेगेटिव हो जाओगे, अपने चैलेंज में फंस जाओगे तो आप नेगेटिव सोचने लग जाओगे एंड आपकी मैनिफेस्टेशंस वर्क करना बंद कर देंगी। एंड यूनिवर्स बोल रहे हैं अगर आप किस भी कंसर्न में रीडिंग देख रहे हो ना, वो डेफिनेटली आपके लिए बना है या बनी है, आपका सोलमेट है। और अगर आप ये सेल्फ ग्रोथ और अपने करियर के कंसर्न में देख रहे हो तो आप जो भी पाना चाहते हो वो डेफिनेटली पाओगे। आपको वो पाने से कोई रोक नहीं सकता, वो सिर्फ आपका ही है। बट हर चीज़ को पाने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जद्दोजहद करनी पड़ती है। कोई भी चीज़ इस दुनिया में मुफ्त की नहीं मिलती सिवाय माँ बाप के प्यार के।
You are ready and आपका बॉटम ऑफ द डेक है लेट गो। आपको एंजल्स बोल रहे हैं आप बिल्कुल तैयार हो। जैसे मैंने बोला ना, आप आगे बढ़ते चले जा रहे हो, बढ़ते चले जा रहे हो, पीछे मुड़ के आपने नहीं देखना है। चैलेंजेस में भी हमने बिल्कुल नहीं फंसना है। आप रेडी हो, चीज़ों को लेट गो करो, जो भी थोड़ी बहुत अगर कुछ बची हैं। एंड चैलेंजेस में फंस के नेगेटिव मत हो जाना, जिससे मैनिफेस्टेशन जो आपकी पॉजिटिवली वर्क कर रही हैं वो वर्क करना बंद ना कर दें। आप तैयार हो, चीज़ों को छोड़ दो, जो हो रहा है होने दो, फ्लो में बहते रहो, चैलेंजेस को ओवरकम करो। The victory is definitely yours Leo. So that is all I have for you. जय शिव शक्ति।